Hello everybody, good morning and welcome back to my another new study vlog. I hope you all are doing well and I hope कि आप सबकी तैयारी भी काफ़ी अच्छी चल रही है। So it's 6 in the morning right now and मैं अपनी चाय लेके आ गई हूँ अपने स्टडी टेबल पे and now I am going to start my day. Normally मैं अपना to-do list अगले दिन रात को ही बना के रखती हूँ, बट आज सोची कि आज सुबह बनाऊँगी और तो चलो बनाते हैं आज का अपना to-do list. तो मैं पहले सोच सोच के लिख लूँ, then आपको दिखाती हूँ। अगर आप बिना to-do list के पढ़ते हो तो आप भी अपने लिए to-do list बनाया करो, जिससे आपको पता रहे कि हाँ सुबह क्या पढ़ना है, दोपहर को क्या पढ़ना है एंड रात को क्या पढ़ना है, और इससे सारा कुछ मैनेज रहता है। एंड उसके बाद ये भी पता चलता है कि हम सुबह कल क्या पढ़े थे एंड आज क्या पढ़ना है, फिर अगले दिन क्या पढ़ना है, ये सारा कुछ अच्छे से मैनेज रहता है। तो इसलिए आप सभी to-do list ज़रूर से बनाया करो। एंड जब तक मैं to-do list बना रही हूँ तब तक जो भी मेरे चैनल पे न्यू है वो लोग फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सो ये मेरा to-do list banana complete हो गया है। एंड सबसे पहले आज मैं पढ़ने वाली हूँ स्टैटिक्स जीके। इसमें मुझे पढ़ना है आर्टिकल्स एंड बुक्स एंड उसके राइटर्स के नाम लर्न करना है। Then उसके बाद मुझे English में एक लेक्चर अटेंड करना है। Then उसके बाद कैलकुलेशन एंड एंटोनिम्स लर्न करना है एंड मैथ डिवीज़न। सो चलो आज का डे स्टार्ट करते हैं इसी to-do list को फॉलो करते हुए। तो चलो देखते हैं कि कितना कंप्लीट हो पाता है। So first of all start करते हैं आर्टिकल्स के साथ, और ये मैं करने वाली हूँ स्टैटिक्स जीके बुक से, और इसका सारा आर्टिकल मुझे ऑलरेडी लर्न है, बट 2 वीक्स ऑलमोस्ट हो चुके हैं, एक बार भी मैंने रिवाइज़ नहीं किया है। सो सोची कि आज इसे रिवीजन कर लेती हूँ। Then मैं करने वाली हूँ बुक्स एंड उनके राइटर्स के नाम, क्योंकि जो भी लास्ट मैंने अभी तक मॉक टेस्ट दिया है उसमें कोई ना कोई बुक्स के बारे में तो पूछा जा ही रहा है क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन बुक से रिलेटेड है ही।
अगर आप
कोई बेस्ट स्टैटिक्स जीके का बुक ढूंढ रहे हो तो ये बुक बेस्ट है फॉर स्टैटिक्स जीके। इसमें SSC exam से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सारे दिए रहते हैं। आप इसे बिल्कुल परचेज कर सकते हैं। आपको इसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और भी जितने सारे बुक्स हैं मेरे पास वो सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसमें जाके चेक कर लीजिएगा। सो मेरा आर्टिकल लर्न करना डन हो गया है। अभी मैं कर रही हूँ बुक्स एंड उनके राइटर्स के नाम लर्न। और आप सुबह उठकर क्या पढ़ना पसंद करते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। सो मेरा स्टैटिक्स जीके वाला पार्ट कंप्लीट हो गया है एंड now मैं करने वाली हूँ English का एक लेक्चर, बट उससे पहले मैं करूँगी अपना ब्रेकफास्ट। सो चलो पहले ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, then English का क्लास स्टार्ट करेंगे।
तो मैं ब्रेकफास्ट करके आ गई हूँ एंड अभी मैं स्टार्ट कर रही हूँ अपना इंग्लिश का क्लास। और मैं इंग्लिश Jaideep sir से पढ़ती हूँ और मेरा बैच है करियर बिल ऐप पे। आप बताना कि आप इंग्लिश किन से पढ़ते हो और Jaideep sir से जो जो पढ़ते हो वो भी बताना। सो चलो स्टार्ट करते हैं अपना आज का क्लास। अभी मेरा वर्ब एडवांस वाला चैप्टर चल रहा है and to be very honest मैं हिंदी मीडियम से हूँ और मुझे एक बार में पूरा पूरा कम्प्लीटली लेक्चर समझ में नहीं आता है। तो मैं इसे क्या करती हूँ ना कि एक बार लेक्चर देख के नोट्स बनाती हूँ, then उसके बाद उसी लेक्चर को दोबारा देखती हूँ, फिर नोट्स को रिवीजन करती हूँ और कुछ छूट जाता है तो उसको दोबारा से लिख लेती हूँ एंड ऐसे करके मैं इंग्लिश पढ़ती हूँ। आप लोग जो भी हिंदी मीडियम से है आप लोग भी ऐसे पढ़ो और आपको भी समझ में आएगा। सो चलो इसे कंप्लीट करते हैं। एंड आपका कौन सा चैप्टर चल रहा है इंग्लिश में आप मुझे कमेंट करके बताना ज़रूर से। So now this is done and अभी मैं 10 मिनट्स का ब्रेक लूँगी एंड उसके बाद फिर 10 मिनट्स निकाल के कैलकुलेशन रिवीजन करूँगी। मैं बस इसे एक एक बार पढ़ लेती हूँ ताकि मैं भूलूँ नहीं जो भी मुझे लर्न है और फिर मुझे कैलकुलेशन के टाइम में कोई दिक्कत ना हो, इसीलिए मैं फटाफट से इसको 10 to 15 minutes time निकाल के पढ़ लेती हूँ। स्क्वायर, क्यूब, रूट और फार्मूला वगैरह जितना भी रहता है उसको मैं एक बार फटाफट से रीड कर लेती हूँ। तो मैं चली गई थी कॉलेज क्लास करने और आने के बाद मैं कुछ भी नहीं पढ़ी थी एंड अभी कुछ 7 बज रहे हैं और अभी मैं पढ़ने वाली हूँ एंटोनिम्स। इसमें मुझे एंटोनिम्स लर्न करने हैं, बट उससे पहले जो भी मैं कल लर्न की थी उसको मैं एक बार रिविज़न करूँगी, then उसके बाद आगे कुछ उसमें ऐड करूँगी। सो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं कुछ भी न्यू लर्न करने से पहले प्रीवियस वाले को रीड ज़रूर करती हूँ, इससे मुझे न्यू लर्न भी हो जाते हैं और प्रीवियस वाला रिवीजन भी हो जाता है। मतलब साथ साथ रिवीजन और लर्निंग दोनों चलता रहता है, जिससे टाइम बहुत ज़्यादा बच जाता है। सो चलो मैं इसे पहले कंप्लीट करती हूँ, then आगे मैं जो भी मेरा टारगेट्स है उसको देखूँगी।
सो मेरा ये हो गया है डन। आज का मेरा लास्ट बचा है मैथ्स रिवीजन। आज मैं सोची थी कि Pinnacle से प्रॉफिट एंड लॉस सॉल्व करूँगी, बट मैं कॉलेज गई थी सो मुझे बहुत ज़्यादा टायर्ड फील हो रहा है। तो मैं सोची कि क्यों ना आज Rakesh Yadav sir का नोट से टाइम एंड डिस्टेंस he revision कर लेती हूँ, ताकि कुछ तो रिवीजन होगा, वरना ये एक लास्ट है जो छूट जाएगा। सो चलो इसे फटाफट से मैं रिवीजन करती हूँ एंड then आज का व्लॉग ख़त्म करूँगी। सो चलो इसे पहले कर लूँ। सो मेरा मैथ रिवीजन करना डन हो गया है एंड इसी के साथ मेरा आज का सारा टारगेट्स कंप्लीट हो चुका है। सो मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए take care, bye bye and best of luck for your next exams.